Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन दिया है कि pressure measured by a constant volume thermometer is 40 kilo pascal at triple point of water. तो मेजर किया जा रहा है thermometer के द्वारा प्रेशर कांस्टेंट वॉल्यूम गैस का, वो कितना है 40 किलो पास्कल है और किस पे, ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे। ओके, ये what will be pressure measured at the boiling point of water, क्या प्रेशर होगा boiling point of water पे, जब हमारा टेम्परेचर क्या हो boiling पॉइंट के इक्वल हो, तो उस केस में हमारा प्रेशर क्या मेजर्ड होगा, ये हमें क्या करना है, फाइंड करना है। ओके, तो लेट्स डू दिस। तो हमारे पास क्या होता है, नोन फार्मूला क्या है, T is equals to P upon pressure at triple point into two seventy three point one six. Okay, ये फार्मूला हमारे पास गिवन है। यहाँ पे उसने क्या दे रखा है, टेम्परेचर के बारे में दे रखा है, टी की वैल्यू कितना दे रखा है, given, given that capital T कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस। तो इसको केल्विन में कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 373 केल्विन। और हमें क्या फाइंड करना है, P की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड करनी है। ओके, तो यहाँ से अगर P को कैलकुलेट करेंगे तो P की वैल्यू क्या आएगी, T into P T R upon two seventy three point one six. P T R pressure at triple point, ये क्या है, 40 किलो पास्कल, ये हमारे पास गिवन है। तो चलिए सारी वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं। तो P की जो वैल्यू आएगी P is equals to T three seventy three into forty into ten to the power three upon में two seventy three point one six. Okay, इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना आएगा, मल्टीप्लाई करने पर ये आएगा समथिंग, ये आएगा fourteen thousand nine hundred twenty into ten to the power three upon में ये वैल्यू आ जाएगी two seventy three point one six. Okay, तो इसको फर्दर क्या कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। तो डिवाइड करने पर ये आएगा, P की वैल्यू जो आएगी ये आएगी fifty four point six two into ten to the power three pascal. Okay, तो अप्रॉक्सीमेटली अगर देखा जाए तो ये वाई जो हमारा प्रेशर है वो क्या है, 55 किलो पास्कल के इक्वल है। ओके, सिमिलर यहाँ पे वो कर देते हैं अप्रॉक्स का, तो किलो पास्कल। तो जो प्रेशर मेजर होगा boiling पॉइंट पे वो कितना आएगा, 55 किलो पास्कल आएगा। ओके।